नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है SSC JEE 2022 की वेकेंसी आ चुकी है और ये डिसाइड भी कर दिया गया है कि SSC JEE 2022 का जो पहला एक्जाम होगा वो नौंबर मंत में लिया जाएगा तो चली इस वीडियो में हम आपको दिखाते हैं कि SSC JEE 2022 Mechanical Ingenieurs का सलेबस क्या रहने वाला है यारी कि 2022 में SSC JEE Mechanical Ingenieurs के लिए सलेबस क्या रखा गया है हम आपसे फुल सलेबस सेर करेंगे चली वीडियो की सुरुभात करते हैं वीडियो की सुरुभात करने से पहले आप सभी से बस चोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक कर लीशे और यदि आप इस चैनल पर नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर वे लाइकर प्रेस कर लीशे जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे SSJ में Mechanical Engineers के टोटल टू पेपर होते हैं तो चली हम आपसे पहला और दूसरा दोनों पेपर का सिलेबस इस वीडियो में सेयर करते हैं तो सबसे पहले इधियम फर्ष्ट वेपर की बात करें तो आप देख सकते हैं कि फर्ष्ट वेपर में आपसे जर्नल इंटेलिजन्स एंड रेजिनिंग से रिलेटेड कुश्चन पूशे जाते हैं जिसका पूरा टॉपिक यहां से लेकर यहां तक का है तो यहां से लेकर हम आपको पूरा सलेबस दिखाते चलेंगे और आप इसका स्क्रिन साट लेते चलिएगा next आप देख सकते हैं कि आपसे journal awareness से related बहुत सारे question पूछे जाते हैं जिसका पूरा syllabus यहां से लेकर यहां तक का है तो इसका भी आप screenshot ले लीजिए next आप देख सकते हैं कि journal mechanical engineering से related भी आपसे question first paper में पूछे जाते हैं जिसका पूरा syllabus यहां से लेकर यहां तक का है तो इसका भी screenshot आप ले लीजिए और इसके सासत इसका कुछ पार्ट नीचे भी है इसका भी screenshot आप ले लीजिए तो यहीं पर आपका first paper end होता है और यहीं से second paper start होता है तो चलिए अब हम आपको second paper का syllabus दिखाते हैं और आप इसका screenshot लेते चलिएगा तो second paper में first point आप देख सकते हैं कि theory आप machine जिसका पूरा syllabus यहां से लेकर यहां तक का है तो इसका screenshot आप ले लीजिए second आप देख सकते हैं कि engineering machine and strength material तो इसका screenshot यहां से लेकर यहां तक का है नेक्ष्ट आप देख सकते हैं कि thermal engineering जिसका पूरा syllabus यहां से लेकर यहां तक है इसका भी screenshot आप लेते चलिए नेक्ष्ट आप देख सकते हैं कि फर्ष्ट ला thermodynamics एंड सेकंड ला thermodynamics तो इन दोनों का screenshot आप एक साथ यहां से लेकर यहां तक का ले लीजिए नेक्ष्ट आप देख सकते हैं कि air standard cycle for IC engine नेक्ष्ट आप देख सकते हैं कि आपको यहां से लेकर यहां तक पूरे syllabus का screenshot ले लेना है नेक्ष्ट आपको dynamics आप idle fuel और इसके साथ साथ hydraulic इन सब का screenshot यहां से लेकर यहां तक ले लेना है इसके बाद last point है जिसमे classification आप इस टेल तो इसका पूरा screenshot यहां से लेकर यहां तक ले लीजिए तो यही पर आपका second paper का syllabus इंड होता है तो full syllabus हमने आप से share कर दिया यदि आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe कर well icon प्रेस कर लीजिए अभी के लिए बस इतना ही अपना ख्याल लखिये और अपने ममी पापा का अपने से भी जादा ख्याल लखिये इसी भाव के साथ आप सभी से बिदा लेते हैं धन्यवाद